Hello everyone, this is Bushra Khan. Welcome to SAMAA Podcast. Today we have Mr. Javed Farooqi, senior journalist from SAMAA TV with us. आपको बताते चलें कि रिलीफ पे रिलीफ मिल रहा है तहरीक इंसाफ को। कल स्पेशल रिजर्व सीट्स के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने pti के हक में फैसला सुनाया और आज iddat case के हवाले से बुशरा बीबी और imran khan दोनों बरी हो गए। लेकिन मैं जानना चाहूँगी कि क्या इसके बाद imran khan अडियाला जेल से बाहर आ जाएंगे, रिहा हो जाएंगे या कोई और ही मामला है? और तो और हुकूमत में जो हलचल मच रही है इस हवाले से वो भी जानेंगे। लेकिन मैं आपको बताते चलूँ कि 9 मई के हवाले से जो तीन बड़े केसेस हैं, जिन्ना हाउस, अस्करी और शादमान, इन तीनों में भी शायद रिलीफ मिलने जा रहा है imran khan को। लेकिन असल हकीकत क्या है पर्दे के पीछे और सेनेट इलेक्शंस की जो हम बात करते हैं तो स्पेशल रिजर्व सीट के हवाले से जो फैसला आया है pti के हक में, सेनेट इलेक्शंस पे एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क नज़र आ रहा है। सब जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप?
वालेकुम सलाम। मैं ठीक।
सर, जब हम बात करते हैं सबसे पहले तो स्पेशल रिजर्व सीट्स की जो कि pti को मिली है, सेनेट इलेक्शंस की जो हम बात करते हैं इसी से लिंक अप करते हुए, तो इतना बड़ा सवाल निशान सेनेट इलेक्शंस के सामने दिखाई दे रहा है, क्या चक्कर क्या आखिर?
देखें, आज तो जैसे आपने बताया कि पहले तो हम ये सुनते थे, ये डायलॉग था फिल्मों का, तारीख पे तारीख, और आज क्या हो गया है, रिलीफ पे रिलीफ, ठीक है।
रिलीफ पे रिलीफ, बिल्कुल सही।
और pti के लगता है कि आ, सब कुछ हरा ही हरा हो गया है, ठीक है, एक के बाद दूसरा रिलीफ, और उनके आ, ऐसे लग रहा है जैसे कोई हवाओं का रुख बदल रहा है, ये भी कहा जा रहा है कि हवाओं का रुख बदल रहा है।
हम्म, ट्रू, सही सही सही, उनके हक में जा रहा है।
लेकिन हाँ, ये ठीक है, रिलीफ तो मिला है उन्हें, और ये उनके लिए एक बहुत सी बहुत बड़ी एक बात है, बात भी है। लेकिन जैसे मैंने कल कहा था कि थोड़ा सा रुक जाएं, ज़रा थम जाएं, रुक जाएं, और फौरी तौर पर मिठाइयाँ ना बांटें, ना ही को फौरी तौर पर तानो तशनी ना करे।
सेलिब्रेशंस नहीं करनी चाहिए थी मतलब इतनी जल्दी,
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि आगे आगे देखिए होता है क्या। अभी अभी इस कहानी में बहुत से चैप्टर अभी और पड़े हुए हैं, ठीक है, जिसमें मालूम नहीं कि इसके बाद क्या होगा।
स्टेप बाय स्टेप। हम्म,
मैं मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा कि मुझे मालूम है कि कल को क्या किसी केस का क्या फैसला होना, ज़ाहिर है ये तो अदालतों के अंदर केसेस हैं, लेकिन अभी तक तो ये दो दिन तो उनके लिए अच्छे लगे, हम ये बात कर सकते हैं ये दो दिन pti के अच्छे लगे हैं।
क्या ट्विस्ट आ सकता है। हम्म,
आने वाले दिनों में क्या होगा ये फिर देखेंगे।
पॉइंट,
आपने जो बात की कि सेनेट इलेक्शन की, वैसे तो मैं iddat case के हवाले से बात करना चाह रहा, लेकिन सेनेट इलेक्शन पहले बात कर लेते हैं। देखिए, सेनेट इलेक्शन जो है उसमें ये केपीके के अंदर जो है वो स्पेशल सीट्स के ऊपर केपीके गवर्नमेंट ने वहाँ पर हलफ नहीं होने दिए थे, जो वहाँ पर जे यू आई को, मुस्लिम लीग नून को, पीपल्स पार्टी को, बाकी पार्टीज़ को pti की जो सीटें जो थी वो तकसीम कर दी गई थी।
राइट, हम्म।
गंडापुर साहब ने उन पर हलफ नहीं होने दिया था, उन्होंने असेंबली का इजलास ही नहीं होने दिया था। सो ये हुआ कि वहाँ पर के पी के का सेनेट इलेक्शन जो था वो सस्पेंड हो गया था, वो नहीं हुआ था, बाकी तीनों सूबों में हो गए थे और इस्लामाबाद का भी हो गया था। अब ये बात अपनी जगह पर है, देखें वहाँ पर उनकी जब सीटें उन्हें अब रिजर्व सीट्स मिलेंगी उन्हें, तो वो डेफिनेटली उनकी पोजीशन तकरीबन वही हो जाएगी जो यहाँ पंजाब के अंदर मुस्लिम लीग नून के पास थी, जितनी बड़ी मेजॉरिटी, और शायद उससे भी ज़्यादा मेजॉरिटी हो जाए, क्योंकि ग्यारह सीटों पे इलेक्शन होना है, तो ग्यारह सीटों में से मेजॉरिटी जो है वो जो pti जो है वो जीत जाएगी।
हम्म।
अपोजिशन को बड़ी मुश्किल से एक दूसरे के साथ अलायंस करके दो सीटें को मिलेगी, बाकी आठ से नौ सीटें जो हैं ये pti जीत जाएगी जब ये सेनेट का इलेक्शन होगा। अब अगर इस फैसले को बैक डेट से अगर ये देखें, और अभी शायद इसका जो तफसीली फ़ैसला आएगा उसके अंदर को वजाहत हो कि क्या होता है। पंजाब के अंदर जो स्पेशल सीट्स वगैरह जो मिली, जैसे मुस्लिम लीग नून को मिली और पीपल्स पार्टी को भी मिल गई, मरकज़ में मिल गई, उनसे यहाँ पर वाज़ेह तौर पर एक फ़र्क पड़ा था इन इन्होंने जो सेनेट इलेक्शन जीता। यहाँ पर भी मैं ये समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून ने कम अज़ कम दो अजाफी सीटें जो थी ना वो जीतनी थी उन मखसूस नशिस्तों के मिलने की बुनियाद पर।
हम्म।
तो अब देखना ये है कि ये ये जो अजाफी सीटें उन्हें जो मिली, एक टेक्नोक्रेट की और एक ख़वातीन की जो सीट स्ट्रेट अवे उन्हें मिल गई, यानी अगर आ, उन्हें अगर अब अब हम देखें कि जो pti की पंजाब के अंदर जो स्ट्रेंथ बनेगी वो अगर वन ट्वेंटी के अराउंड, तो वो अगर उस वक्त होती तो ये स्पेशल सीट जो थी ख़वातीन की और माइनॉरिटी की, ये उन्हें मिल सकती थी, माइनॉरिटी की नहीं टेक्नोक्रेट की, तो ये ये उन्हें मिल सकती थी।
हम्म। माइनॉरिटीज़, बिल्कुल ठीक। अब मुझे ये बताएं, ठीक,
सो इस तरह से ये सेनेट का इलेक्शन डिस्टर्ब होता नज़र आता है। इसमें अगला सवाल फिर ये है कि अगर ये सेनेट का इलेक्शन, ये नंबर्स डिस्टर्ब होते हैं तो क्या चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन दोबारा होगा?
हम्म।
लेकिन मेरा ख्याल बात वहाँ तक नहीं जाएगी, क्योंकि चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में यूसुफ रज़ा गिलानी की अक्सरियत इतनी ज़्यादा थी कि वो अगर ये सीट्स निकाल भी लें तो उनकी मेजॉरिटी पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उस रिज़ल्ट पर फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये अब टेक्निकल बात होगी, कानूनी बात होगी, आइनी बात होगी कि क्या वो सारे प्रोसेस में से दोबारा गुजरना पड़ेगा या नहीं गुजरना पड़ेगा, या इसको इसी तरह से एज it is लिया जाएगा। आ, लेकिन सेनेट के इलेक्शन के हवाले से एक दिलचस्प सूरत हाल जो है ये सामने आएगी।
iddat case में बुशरा बीबी और imran khan दोनों को बरी कर दिया गया है, लेकिन जब हम बात करते हैं नौ मई के हवाले से जिन्ना अस्करी और शादमान वाले केस की, तो बेल की रिजेक्शन हुई है imran khan की, इस हवाले से बताएं।
हाँ देखें, ये दो केसेस जो हैं, जैसे हम पहले कह रहे थे कि दोनों में तो उन्होंने उनके छक्के लग गए हैं, ठीक है, वो उन्हें रिलीफ मिल गया है।
हम्म।
ये ये बहुत बड़ी बात है। ये दो केसेस के अंदर जिस तरह से वो निकले हैं इसमें से, इसमें एक तो ये है कि जो पिछले दिनों कुछ बात हुई थी, बाहर से भी कुछ ऐसी बातें आ रही थी कि शायद imran khan को इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाया जा रहा है, तो ये दो दिन जो हैं ये वो जो बैरूनी आवाज़ें हैं उनके लिए भी एक जवाब है कि पाकिस्तान के अंदर कोर्ट्स रिलीफ भी दे रही हैं।
हम्म
ठीक है। दूसरी बात यह है कि ये दो केसेस के अंदर रिलीफ मिलने के बाद अभी एक बहुत बड़ा केस जो है वो पड़ा हुआ है, जो कि नौ मई का केस है। उस नौ मई के केस के अंदर imran khan का नाम जो है उसके जो प्लान करने वाले हैं उनमें उनका जो है वो नामज़द किया गया है। इस हवाले से जो कोर्ट है लाहौर के अंदर, जो इंसदाद दहशतगर्दी की जो अदालत है, वहाँ से उनके लिए कोई अच्छी खबर नहीं थी कि वहाँ पर उन्होंने बेल बिफोर अरेस्ट जो है वो दाखिल की थी, वो रिजेक्ट हो गई है।
हम्म
इसका मतलब यह है कि कोर्ट ने कहा है कि जी आप उन्हें अरेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद यह है कि ये इस केस के अंदर अभी उन उन्हें जो है इस केस को जो है फेस करना पड़ेगा, इसमें गिरफ़्तारी उनकी होगी या हो सकती है। ठीक है, तो एक तो ये बहुत बड़ा केस है। दूसरा तोशाखाना केस, वो भी दोनों मियाँ बीवी के ख़िलाफ़ है और कुछ इत्तलात है कि वो नैब जो है उन्हें अरेस्ट करने के लिए पहुंच भी गई है और हो सकता है गिरफ़्तार कर लिया गया हो।
हम्म ट्रू।
तो वो तोशाखाना केस, ये
और कहाँ पे ट्रांसफ़र कहाँ किया जाएगा? अडियाला जेल से कोट लखपत?
ये देखें, ये ये ख़बरें हैं कि रात एक मीटिंग हुई है और इस चीज़ का जायज़ा लिया गया है कि उनकी जेल जो है वो तब्दील की जाए।
हम्म राइट।
ठीक है, इसमें कुछ ये बातें आ रही हैं कि शायद कोट लखपत जेल हो, लेकिन ये कोई और जेल भी हो सकती है। लेकिन रात हमारी जो इत्तलात हैं, ये रात एक बहुत ही हाई लेवल जो है वो मीटिंग हुई है जिसमें imran khan की जेल तब्दील करने के ऊपर जो है एक प्लान जो है वो डिस्कस हुआ है। अब ये देखना होगा, कोई ऐसी बात नहीं है, ये तो एक बड़ा रूटीन मैटर है जो भी होते हैं जेलों के अंदर जो कैदी होते हैं, जेल एक से दूसरी जेल में अटक में थे, वहाँ से अडियाला ले गए, ठीक है ना, तो ये तो चलता है। तो जो मैं बात कहने जा रहा हूँ वो ये है कि बुशरा बीबी जितने भी केसेस के अंदर इन्हें रिलीफ मिल जाए, लेकिन imran khan साहब का एक पैरेलल जो केस चल रहा है वो इनका सियासी केस चल रहा है।
हम्म
वो सियासी केस, उस सियासी केस के अंदर इनकी जो लड़ाई है, ना सिर्फ ये कि वो पाकिस्तान की पॉलिटिकल पावर्स के साथ वो एक लड़ाई की कैफियत में है मुसलसल, बल्कि यहाँ हमारी एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी वो बिल्कुल एक महाज़ आराई की कैफियत बना कर किसी से बात करने के लिए तैयार नहीं है।
बिल्कुल, अब बात करने के लिए तैयार नहीं है।
एक अफसोसनाक बात, मैं कोई अंधाधुंध तनकीद करने वाला बंदा नहीं हूँ, लेकिन अफसोसनाक बात एक ये है कि देखिए अदालतों के हवाले से भी उन्होंने इस रवैये को नहीं छोड़ा, इस रविश को नहीं छोड़ा। उन्होंने जिस अदालत से रिलीफ मिलता है उसकी जय जय हो जाती है, और जिस अदालत से कोई तलबी का नोटिस आ जाता है उसकी वो बैशिंग शुरू कर देते हैं।
ठीक है, ये चीज़ें जो हैं, ये रवैया ये उन्हें उस वक्त तक मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स से दूर रखेगा और प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स से, और अगली बात कि इक़्तिदार के ऐवानों से उन्हें दूर रखेगा। देखें, मैं आपको दो तीन ये रवैया बदलना होगा।
तो ये रवैया बदलने की ज़रूरत है।
देखिए, मैं आपको दो तीन बातें बताता हूँ। 1986 पीपल्स पार्टी का उरूज, भुट्टो की फांसी के बाद भुट्टो की बेटी का पाकिस्तान की धरती पर पहला कदम, और लोगों ने देखा, दुनिया ने देखा कि पाकिस्तान क्या इस पूरे रीजन के अंदर इतना बड़ा इस्तकबाल नहीं था।
हम्म।
लाहौर एयरपोर्ट से लेकर मीनार पाकिस्तान तक इंसानों के सर ही सर थे। उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो इतनी ताकतवर ख़ातून थी कि वो अगर चाहती तो वहीं से उन लोगों को एक कह सकती थी कि चलें इस्लामाबाद की तरफ मार्च करो या किसी भी जगह पर, यस, किसी भी जगह पर वो 10-20 लोग, 50 लाख लोग जो थे उन्हें लेकर बैठ जाती तो ख़त्म था सिस्टम, चोक हो जाता, डेडलॉक पैदा हो जाता।
डायरेक्शन दे सकती थी। हम्म। ट्रू, बिल्कुल ठीक बात की आपने।
सो वो शल कर सकती थी, एक ख़त्म कर सकती थी उस, उस सिस्टम को, लेकिन वो एक पॉलिटिशियन थी। उन्होंने इस तमाम पावर शो के बावजूद उन्होंने हुकूमत के साथ, उस वक्त की हुकूमत के साथ, जो एक फ़ौजी डिक्टेटर की हुकूमत थी, उसके साथ डायलाग किया।
हम्म।
अगरचे उस डायलाग का उन्हें नुकसान हुआ कि उसके बाद उन्हें जो 88 का इलेक्शन मिला, उस 88 के इलेक्शन में उन्हें हाथ पांव बांध कर उतारा गया और उन्हें स्पेस नहीं दिया गया, जिसकी वजह से उन्हें बहुत ही बहुत ही थोड़ी सीटें जो हैं मिली, जो जिससे वो मुश्किल उनकी एक हुकूमत बन सकी, और वो भी अठारह माह की। आगे चले, नवाज शरीफ, नवाज शरीफ की लड़ाई हुई, परवेज़ मुशर्रफ से लड़ाई हुई, उससे पहले उनकी ग़ुलाम इसहाक़ खान से लड़ाई हुई। 96 की जब हुकूमत ग़ुलाम इसहाक़ खान ने उनकी ख़त्म की तो उसके ख़िलाफ़ नवाज शरीफ अदालत में गए और अदालत ने उनकी हुकूमत तोड़ने का जो केस था वो डिसमिस कर दिया, उनकी हुकूमत को बहाल कर दिया। नवाज शरीफ को अदालत से परवाना मिल गया कि आपकी हुकूमत ख़त्म नहीं है, आपकी हुकूमत बहाल है, जाओ मियाँ जी जाके हुकूमत करो।
हम्म।
लेकिन नवाज शरीफ हुकूमत नहीं कर सके। नवाज शरीफ को वापस आकर ग़ुलाम इसहाक़ खान के साथ बैठना पड़ा और उस मुज़ाकरात में उन दोनों इन दोनों जो थे सदर और वज़ीर आज़म जो थे, जो कि नवाज शरीफ बाहर हो चुके थे, फिर फिर वो अगेन वज़ीर आज़म थे और ग़ुलाम इसहाक़ खान सदर थे, सदर और वज़ीर आज़म और साथ जनरल वहीद काकड़ बैठे। तो ये तीनों बैठे, वहाँ पर फिर बातचीत हुई और मामला ये हुआ कि नहीं भी अगर नवाज शरीफ साहब इसी तरह से रौंदते हुए आगे बढ़ गए तो यहाँ फ़तह का तासुर नहीं दे सकते। ये मुल्क अब किसी ने फ़तह नहीं करना, अगर हम ही इसे फ़तह करने चल पड़े इस मुल्क को, तो फिर फिर ये मुल्क तो हमारा तो ना हुआ, ठीक है। तो ये पाकिस्तान के अंदर मैं ये बात ये बताना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान का एक सिस्टम ऐसा है, इसके अंदर इतने सेफ्टी वॉल्स लगे हुए हैं कि यहाँ पर कोई अपनी इंतहा पसंदी की पॉलिटिक्स नहीं कर सकता, चाहे वो कोई इंडिविजुअल हो, चाहे कोई पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे कोई इदारा हो, कोई भी अपनी डेढ़ ईंट की मस्जिद नहीं बना सकता।
ट्रू, नहीं बना सकता।
ये आपके मुल्क के अंदर एक, आप ये समझे कि ये एक ब्लेसिंग है ये सिस्टम के अंदर।
और
तो वो नवाज शरीफ और गुलाम इसहाक खान वहीद काकड़ बैठे और फिर दोनों के दरमियान जो है वो तय पाया। नवाज शरीफ साहब ने प्राइम मिनिस्टरशिप से इस्तीफ़ा दिया, गुलाम इसहाक खान साहब ने प्रेसिडेंटशिप से इस्तीफ़ा दिया और नए इलेक्शन कॉल कर लिए गए।
हम्म
अगेन आए, नवाज शरीफ साहब की परवेज़ मुशर्रफ से लड़ाई हुई, नवाज शरीफ साहब चले गए एग्जाइल में चले गए। जब वापस आए हैं 2007 में तो वो ठीक थी, उनकी बहुत अच्छी हवा थी, लेकिन उन्हें 2013 के इलेक्शन का इंतज़ार करना पड़ा। दरमियान में 2008 का इलेक्शन जो था उसमें पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी, उन्हें 13 के इलेक्शन का इंतज़ार करना पड़ा। 13 के इलेक्शन में वो फिर मेजॉरिटी मिली और फिर वो वज़ीर आज़म बने। अगेन नवाज शरीफ, उनकी फिर जनरल बाजवा साहब से लड़ाई हुई तो नवाज शरीफ अभी तक बाहर बैठे हुए हैं। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनी तो है, लेकिन नवाज शरीफ की नहीं बनी, हुकूमत शहबाज शरीफ की बनी है। ठीक है, ये है, मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का एक कल्चर है, एक मिजाज है और एक मिजाज है और ये हिस्ट्री है।
और हिस्ट्री में ये चल रहा है, हिस्ट्री में ये बातें चलती चल रही और ये हिस्ट्री में चल रहा है।
सो ये जो चल रहा है और ये ऐसे ही चलेगा।
हम्म
imran khan एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, छः नहीं, दस नहीं केसेस में, दस केसेस में बरी हो जाएं, लेकिन ये अगर ये चाहें, ये अगर ये इनकी ख्वाहिश हो या इनका ये ख्याल हो कि ये ऐसे निकलेंगे और फ़तह कर लेंगे, ऐसा नहीं होगा।
तो यानी कि इनको बैठ के बात करनी पड़ेगी और ये हंड्रेड परसेंट जो
इन्हें बैठना पड़ेगा, इन्हें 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 सियासतदानों के साथ बैठकर बात करना पड़ेगी, इन्हें इदारों के साथ बैठकर बात करना पड़ेगी और बेहतर होगा, मैं ये कहूँगा कि ये बेहतर होगा कि ये पॉलिटिशियंस के साथ बैठकर बात करें।
हम्म
इसमें उनके लिए भी स्पेस निकलेगा, बाकी लोगों के लिए भी स्पेस निकलेगा और इन्हें अपनी आइंदा सियासत जो है उसे भी बेहतर करने का मौका मिलेगा।
तो यानी कि आपकी बातों से ये लग रहा है कि मुज़ाकरात की तरफ ये ज़रूर आएंगे imran khan. क्या क्या वाकई ऐसा होगा?
देखिए यहाँ देखिए यहाँ पर आ, मैं ये समझता हूँ कि pti के अंदर जो कहा जाता है ना कि फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा, ये फॉरवर्ड ब्लॉक वो वाला मेरी दानिश में ऐसा नहीं बनेगा जो imran khan को छोड़कर हुकूमत के साथ शामिल हो जाए। मेरी दानिश में फॉरवर्ड ब्लॉक एक बनेगा और वो फॉरवर्ड ब्लॉक वो होगा, उन लोगों का होगा जो imran khan को इस बात पर कायल करेंगे, और बल्कि वो लोग बन, एक ग्रुप बन चुका है कि जो imran khan को इस बात पर लेके आएंगे कि आप डायलाग करें।
फॉर अ डायलॉग, राइट? हम्म
imran khan को पिछले भी वाक़यात जो है वो बताए जाएंगे, कहाँ कहाँ हमने बात नहीं की और ये दिन देखे हैं, ठीक है।
ज़रूरत है जहाँ पर अब।
अब अब ये imran khan की जो है सोच के ऊपर मुनहसर है कि क्या वो ये पिछली जो तसादम की जो पॉलिटिक्स की है क्या वो इसे अपने लिए एक पॉलिटिकल एसेट समझते हैं कि वो ये कहें कि जनाब मैंने चूँकि तसादम किया, टकराव की पॉलिटिक्स की, जिसकी वजह से मेरा वोट बैंक बढ़ा है। अगर तो वो इस तरह सोचेंगे तो फिर इधर ही बैठे रहेंगे। लेकिन अगर उन्होंने ये सोचा और इन लोगों की ये जो कुछ दानिशमंद आवाज़ें जो आएंगी, जिनमें मैं ये समझता हूँ कि एक परवेज़ इलाही हैं जो आपको आने वाले दिनों में काम करते हुए एक्टिव होते हुए नज़र आएंगे, शाह महमूद कुरैशी भी यही बात करेंगे। फिर पार्लियामेंट के अंदर जो धड़ा है, जो ग्रुप है, जिसके अंदर मैं ये समझता हूँ कि लतीफ़ खोसा हैं, गौहर ख़ान हैं जो करते हैं, जो वो भी लॉयर हैं और पार्टी के चेयरमैन भी हैं। फिर एतज़ाज़ अहसन उन्हें बड़े मशवरे दे चुकी हैं इस हवाले से कि बैठकर बात करें। मेरा ख्याल है कि इन लोगों की बात पर उन्हें कान धरना होगा और उन्हें इस तरफ आना पड़ेगा।
इनको इस तरफ आना ही पड़ेगा imran khan को। हम्म लेट्स सी, जिस तरह आपने कहा कि मुज़ाकरात तो करने पड़ेंगे imran khan को, रिलीफ पे रिलीफ मिलना ही सब कुछ नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ उनको बैठ कर बात करना बहुत ज़रूरी है।
जी।
तो देखते हैं सर कि आगे क्या होता है और बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Thank you guys for watching today's exclusive episode. Stay tuned for another session. Bye bye.